Hello and welcome to RL, Rxl Network. मैं हूँ आपका दोस और आज की इस amazing वीडियो में मैं आपको सिखाऊँगा कि Excel के अंदर SYD, यानि कि Sum of the Year Depreciation Formula हम कैसे यूज करते हैं? यह Depreciation की सबसे last वीडियो है, और यह Depreciation की last वीडियो होते वोते, यह मेरे वीडियो सिरीज की 200, यानि कि 200 वीडियो है, यानि कि इसी वीडियो के साथ मेरे यूटूब चैनल पर 200 वीडियो कम्पलीट हो जाएंगी, और मैं यहाँ पर आपको सिखाऊँगा कि SYD formula हम कैसे use करते हैं, SYD एक ऐसा formula होता है, जो कि आपको बताता है, कि एक साल के अंदर जो आपका total depreciation लगा है, वो कितना है, यह इसको आपको calculate करने में आपकी मदद करता है, तो यह इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, एक example यह हुआ है, कि मैंने एक car खरीदी हुए या Ferrari, जिसकी कीमत है 5 लाख रुपए की, और अगर मैं उसको 6 साल बाद बेचता हूँ, तो मैं assume कर रहा हूँ कि इसकी कीमत सिरफ 50,000 रुपए रह जाएगी, तो इसके according मेरा हर सा कितना depreciation लगा है, इसको अगर मुझे calculate करना है, तो मैं SYD formula को use करके calculate कर सकता हूँ, चले मैं आपको calculate करके दिखाता हूँ, मैंने already calculate किया हुआ है, मैं इसको हटा देता हूँ, और आपके लिए नए सिरे से formula लगाता हूँ, is equal to SYD, टाइप किया, returns the sum of year digit depreciation of assets for a specified period, उसके बाद मैं bracket को open करता हूँ, और open करने के बाद मुझे सबसे पहले पूछ रहा है cost, यानि कि आप जिसके उपर depreciation लगाएंगे, उसकी कीमत कितनी है, इसको select करने के बाद मैं इसको F4 के साथ lock जरूर करूँगा, ताकि मैं इस formula को नीच कितनी रहा जाएगी, मैं इसको भी F4 के साथ lock जरूर करूँगा, इसके बाद मुझे से पूछ रहा है life, यानि कि आपकी जो 5 लाकी कार है, इसको आप कितने साल बाद बेचेंगे, तो मैंने assumption लगाई है, कि मैं इसको 6 साल बाद बेचेंगा, तो मैं इसको भी select करने के मैं मुझे से पूछ रहा है period, यानि कि आप कौन से साल का depreciation नकालोगे, तो उसको मैंने select कर लिया यहां से, इसके बाद मैं करता हूँ bracket को close और enter, जैसी मैं enter करूँगा, तो आप देखेंगे कि पहले साल का depreciation वो calculate होकर आ जाएगा, अब बागी सब का depreciation जानने के लिए मैं चार लाग पचास जार रुपए रह जाएगा, यानि कि 6 साल बाद जब मैं इसको बेचूंगा, तो इसकी कीमत सिर्फ और सिरफ पचास जार रुपए रह जाएगी, देख रहें आप, so I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आये होगी, और next वीडियो में आप देखेंगे जो क सबसी खुबसूरत फीचर, so आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए, गुड़ बाई,